नमस्कार दोस्तों, सबने मेरी राम राम। इस वीडियो में हम 30 और 31 के करंट अफेयर कवर करेंगे। जो पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं डेली करंट अफेयर्स के लिए। और उनके लिए बता दूं कि एकेडमी पिछले 3 साल से बेहतरीन रिजल्ट के साथ आगे बढ़ रही है। इस साल भी 108 सिलेक्शन, सॉरी टोटल 108 सिलेक्शन रहे। इस साल 51 सिलेक्शन रहे। लास्ट ईयर हमारे ऑफलाइन स्टूडेंट अमित, अ, अनिल कुमार रैंक 1 के साथ बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हुए, और जो अभी 2025 को टारगेट कर रहे हैं वो अभिमन्यु बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा जैसे आपको पता ही है कि 28 जुलाई को, अ, एक टेस्ट कराया गया था मिशन शक्ति, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया। पूरे हरियाणा से लड़कियां यहाँ पे आई और उनका रिजल्ट जारी हो चुका है, जल्द ही वो शिफ्ट करने वाले हैं। चलो, अ, 30 तारीख की हेडलाइंस देख लेते हैं कि कर्नाटका के सीएम ने कहा है कि जो मेक, मेक दत्तू प्रोजेक्ट है ये कावेरी के पानी का यूज करेंगे, तो कह रहे हैं कि तमिलनाडु को भी हम पानी दे देंगे जब उनके यहाँ कोई डिस्ट्रेस हो, कोई इमरजेंसी हो। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल जो बॉडी बनाई गई थी, ये डिफेंस मिनिस्टर हेड करते हैं इसको, तो इन्होंने कुछ बाय करना था अनआर्म्ड व्हीकल यूएस से, अमेरिका से, तो उसमें कुछ अमेंडमेंट करने थे, वो अप्रूव कर दिए हैं। इंडियन साइंटिस्ट ने एक थोड़ा सा नया कारनामा कर दिखाया है, जीन एडिटर जो है उसके अंदर कुछ चेंजेस करके एक बेहतरीन, अ, रिजल्ट के साथ आए हैं और सोच रहे हैं कि हम उसको पेटेंट करा लें। अ, ये, ये समझो कि एक तरह की बायोसीजर्स हैं, कैस्पर कैस नाइन वगैरह पहले भी आ चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि भाई स्टेट जो है वो माइनिंग के ऊपर भी टैक्स लगा सकते हैं, ये उनका संवैधानिक अधिकार है। बोहाई गल्फ है, येलो सी जो है चाइना का, वहां पर ये न्यूज में है, यूनेस्को ने इसको रिकॉग्नाइज किया है as a cultural world heritage site के रूप में। और आज का जो हमारा एडिटोरियल है ये कह रहा है कि the problem with the Indians blocking of the Chinese. इस एडिटोरियल में क्या कहा गया है कि जो टेक्नीशियंस हैं चाइना से जो भारत वीजा लेके आना चाहते हैं या हमें जरूरत है उनकी, उनके वीजा रोके जा रहे हैं बिकॉज वो हैं तो चाइनीज ही, उन पे भरोसा नहीं किया जा रहा है। पिछले, पिछली बार भी करीबन 2 लाख लोगों को वीजा दिए गए और उन पर आरोप लगते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग या और ऐसी सस्पिशियस एक्टिविटी करते हैं। तो आर्टिकल लिखने वाला कह रहा है कि हमारे पास ही ऐसे क्यों टेक्नीशियन नहीं है कि हम चाइना पे डिपेंड करना पड़ता है। तो एक काइंड ऑफ एजुकेशन का इश्यू यहाँ उठाया और इंटरनेशनल जो बॉर्डर्स हैं उसके ऊपर आज हमारा मैप रहेगा। पहला देखो जो मेघदत्तू प्रोजेक्ट है ये कर्नाटका का प्रोजेक्ट है और एक रिजर्वोयर है। तो ये कह रहे हैं कि भाई जिस साल ड्रोट ईयर होगा या पानी कमी होगी तो हम तमिलनाडु को पानी दे देंगे। अदरवाइज ये जो प्रोजेक्ट बनाया गया था, आपको, आपको भी पता है कि, अ, जो कावेरी रिवर का डिस्प्यूट है तमिलनाडु, कर्नाटका और गोवा और थोड़ा सा पौंडुचेरी के बीच में रहता ही है। तो ये जो प्रोजेक्ट है 65 जो इसकी क्वांटिटी है इसको नापते हैं 1000 मिलियन क्यूबिक फीट में। ये जो इतना पानी होल्ड करेगा और ये पानी अदरवाइज ओशियन के अंदर ही जाने वाला था, तो अब इसको पानी को यूज कर लेंगे।
कर्नाटका वाले भी करेंगे और जरूरत पड़ेगी तो हम तमिलनाडु को भी दे देंगे। अच्छा प्रोजेक्ट है, इतना पता होना चाहिए कि भाई मेघदूत प्रोजेक्ट कहाँ पे है। अक्सर मैच द फॉलोइंग में आता है कि तमिलनाडु है या कर्नाटका है, ओडिशा है, ठीक है, ऐसे पूछते हैं। तो कावेरी रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसका प्राइमरी पर्पज क्या होगा कि ड्रिंकिंग पर्पज या जो बेंगलोर है उसके आसपास के एरिया है वहां पर ये सर्व करेगा, बट इसका जो एक्सेस पानी है वो तमिलनाडु को भी दिया जाएगा, ठीक है। ये काफी दिन से प्रोजेक्ट रुका हुआ है बिकॉज सेंटर से परमिशन मिलने मिलने में इसको इश्यू हो रखी थी और तमिलनाडु गवर्नमेंट भी इसमें ऑब्जेक्शन लगा रहा था कि हमारा क्या भाई, हमको पानी मिलना चाहिए। 2022 में देखो इस तरह का क्वेश्चन आया था, आपको रिजर्वोयर दे दिया, घटप्रभा, गांधी सागर, इंदिरा सागर, मैथोन, सामने स्टेट लिख दिया और ये पूछ लिया कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो भाई ऑप्शन में आप देखोगे only one pair, two pair, three pair. तो इस ऐसे क्वेश्चंस में आपको डायरेक्टली पता हो तो ये आप कर पाओगे, अदरवाइज ऐसे क्वेश्चन को छोड़ देना चाहिए। जैसे भाई घटप्रभा है, ये कर्नाटका में है, ये तेलंगाना में नहीं है। गांधी सागर मध्य प्रदेश में ही है, इंदिरा सागर आंध्र प्रदेश में ना होकर मध्य प्रदेश में है, और मैथोन छत्तीसगढ़ ना होकर झारखंड में है। तो ओनली थ्री पेयर इसका उत्तर होगा, three pair are not correct. मतलब इसने पूछा था कौन से करेक्ट नहीं है, तो तीन पेयर ऐसे हैं जो करेक्ट नहीं है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, आते रहते हैं। आगे हमारा जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, इसका इसका चेयरमैन कौन होता है? Defence minister. तो यहाँ पर इन्होंने अप्रूव कर दिया अमेंडमेंट। ये कुछ हम इकतीस M Q nine B unarmed unmanned air vehicles हैं, ड्रोन्स कह सकते हो, ये हमको बाय करने हैं। तो हम हमने इसको अप्रूव कर दिया है। अब हम इसको एयरफोर्स को और ये समझो कि मिलिट्री के लिए यूज करें, खास करके चाइना वाली जो बॉर्डर है वहां पर सर्विलेंस होना चाहिए, क्योंकि आदमियों को डिप्लॉय करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बिकॉज टेरेन टफ है, वहां पर बारिश होती है, बर्फबारी होती है या बाढ़ भी आ सकती है। ऐसी जगहों पर ये कंटिन्यूसली उड़ भी सकते हैं। एक इंसान तो आठ घंटे बाद ड्यूटी चेंज करनी पड़ेगी, ये ऐसे हैं कि बीस तीस घंटे भी वहां मंडरा सकते हैं। तो ये हमारे एक लिए, देश के लिए अच्छी बात है कि हम बढ़ाने जा रहे हैं। तो ये क्या चीज है? ये ड्रोन्स है एक तरह के, और इनको बनाया किसने है? जनरल एटॉमिक्स कोई कंपनी है। चालीस हजार फुट फिट तक ये उड़ सकते हैं और हिमालयन बॉर्डर को ये वॉच करेंगे। इनका फायदा क्या है? देखो हवा में चालीस घंटे तक रह सकते हैं, मतलब पांच आदमियों की ड्यूटी अकेला कर देगा, आठ आठ घंटे करना पड़े लॉन्ग सर्विलेंस के लिए। ऑटोमेटिक टेक ऑफ है, लैंडिंग है, डेटा कम्युनिकेशन, सिक्योर जीपीएस है। तो ये समझो कि अगर आपको मैंड व्हीकल होता, कोई हेलीकॉप्टर होता, तो उसकी 80% जो है ये 20% कॉस्ट में कर देगा, ठीक है। तो बहुत एफिशिएंट है और इसको हम चार जगह पे यूज करेंगे। एक तो आईएनएस राजाजी नियर चेन्नई, पोरबंदर गुजरात, और दो बेस रहेंगे हमारा सरसावा एंड गोरखपुर यूपी वाला एयरफोर्स का, ठीक है। इसमें स्पेसिफिकेशंस क्या है कि 31 हम बाय करने वाले हैं, 15 तो हम बाय करेंगे सी गार्डियंस, ये नेवी को दे देंगे, 16 को बोलेंगे स्काई गार्डियंस, तो ये हम इंडियन आर्मी और एयरफोर्स को दे देंगे। कॉस्ट भाई काफी मतलब चार बिलियन डॉलर के करीब कॉस्ट आएगा। और बनाने वाला जो इनका जनरल एटॉमिक्स है, इसकी इनको रिपेयर वगैरह करने के लिए इंडिया में भी फैसिलिटी बनाई जाएगी। कहाँ पर ये बनाई जाएगी? इंडिया में एमआरओ कुछ बोला गया है, general maintenance repair and overhaul. तो इंडिया में पता नहीं कहाँ बनाएंगे, अभी तक इसमें दे नहीं रखा है, ठीक है। तो ये नेवी को, एयरफोर्स को, मिलिट्री को काफी हेल्प करेंगे और चाइना को काउंटर करने में हेल्प करेंगे। चाइना बहुत ज्यादा बॉर्डर के ऊपर मूवमेंट करता रहता है, तो ये सर्विलेंस होगा तो वो भी थोड़ा सा कंट्रोल में रहेंगे। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल वैसे तो आपके पॉलिटी में भी आता है, इतना पता हो कि 2001 में बनाई गई थी। उसका मेन काम क्या होता है, जो भी डिफेंस के प्रोक्योरमेंट्स हैं उनको सुपरवाइज करना कि भाई ये बाय करें ना करें या अमेंडमेंट करें। पर्टिकुलर डिफेंस के रिगार्डिंग ही है। डिफेंस नाम से तो नाम से ही पता लग रहा है डिफेंस एक्विजिशन, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ये आपको प्री में पूछा जा सकता है कि डिफेंस मिनिस्टर हेड करेगा, डिफेंस सेक्रेटरी करेगा या भाई प्राइम मिनिस्टर करेगा, तो हेड कौन है ऐसा पूछा जाता है, ठीक है। इतना आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए। और मेक इन इंडिया जैसे प्रोजेक्ट पे ये फोकस करता है। चलो 2018 में क्वेश्चन आया था THAAD, terminal high altitude area defence. तो थार्ड उस टाइम पर न्यूज में था, ये अमेरिका का है, एंटी मिसाइल सिस्टम है। डिफेंस से डिफेंस, स्पेस और बायोटेक्नोलॉजी और ये समझो कि स्पेस मिशन वगैरह, इन पे ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि कोई बॉडी का नाम पूछते हैं, कोई टेक्नोलॉजी का नाम पूछते हैं, कोई नई चीज आई है। जैसे खास करके अगर डिफेंस में देखो ना, तो अभी पुष्पक आया है, इससे पहले जितने विमान है ना उनके नाम ऐसे हैं, त्रिशूल, सूर्य या पृथ्वी, अग्नि, नाम ऐसे ऐसे हैं, ठीक है। तो वो वो नाम बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एटलीस्ट ये पता हो कि वो क्या चीज है, वो ड्रोन है, मिसाइल है, एक नाग मिसाइल है, ठीक है, इस तरह से। तो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी स्पेसिफिकेशन नहीं पूछते। अगला साइंस एंड टेक में कह रहे हैं कि भाई जो C S I R I G I B Delhi है, इन्होंने जीनोम एडिटिंग का सिस्टम जो है उसको थोड़ा सा नया कर दिया है। जैसे क्रिस्पर कैस नाइन एक तरह का जीन एडिटिंग टूल है, इसको ही और बेहतर बना दिया है, एडवांस कह सकते हो। तो थेरेपेटिक एप्लीकेशंस हैं, अफोर्डेबल बनाना चाहते हैं, इंडिजिनस बनाना चाहते हैं और लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, तो इंडिया हो सकता है इसका अभी पेटेंट ले ले, बिकॉज इंडिया ने ही बनाया तो इंडिया को पेटेंट मिल जाएगा। तो एक तरह का जीन एडिटिंग टूल है, कैस नाइन एंजाइम जो है मोलिकुलर सीजर बोल सकते हो, जो डीएनए को लोकेशन पे काट देता है। इसके फायदे बहुत हैं। देखो डीएनए से हम बने हैं, तो ह्यूमन बॉडी में क्या फायदा है इसका कि किसी को अगर बचपन से ही किसी, किसी एक पर्टिकुलर जीन में दिक्कत है, सुनाई देने में, दिखने में, बॉडी में, वो जीनों काट के हम कुछ और लगा देंगे। एग्रीकल्चर में हम कैसे यूज कर सकते हैं, कोई क्रॉप है उसका पर्टिकुलर को जीन हमने एडिट कर दिया तो वो हो सकता है ड्रोट रेजिस्टेंट बन जाए, पेस्ट पेस्ट रेजिस्टेंट बन जाए या ज्यादा यील्ड देने लग जाए। तो इसकी एप्लीकेशन बहुत है। एग्रीकल्चर में आपको क्रॉप यील्ड बढ़ानी है, न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ानी है, हेल्थ केयर में आपको भाई जेनेटिक डिसऑर्डर ना हो, जैसे क्या होता है ना किसी के बाल उड़ जाते हैं, किसी को कलर ब्लाइंडनेस है कि भाई ये जेनेटिक ही है, मदर से आ रहा है, फादर से आ रहा है, तो उस पर्टिकुलर जीन को काट सकते हैं हम। रिसर्च में हेल्प करेगा आपको। लेकिन चैलेंज क्या है कि आप कई बार अनइंटेंडेड भी काट देते हो, नेचर से खिलवाड़ करोगे तो भाई दिक्कत तो होगी। आपने मान लो गलती से कोई दूसरा जीन कट गया तो, या एक जीन काटा उसकी वजह से दूसरे जीन पे प्रभाव आ गया, और जीन एक बार चला गया तो चला गया, दोबारा से नहीं बनता, उसको बनने में हजारों साल लगते हैं। तो अनइंटेंडेड जो मॉडिफिकेशन है वो हमारे लिए प्रॉब्लम रहेगा।
ठीक है, कुछ लिमिटेशंस भी हैं, कुछ फायदे भी हैं, तो दोनों तरह से ही है। फ्यूचर में इसको रिसर्च को यूज करके हम करेंगे। 2019 में सिंपल इतना पूछा गया था, what is Cas nine protein, तो ये वही है, मोलिकुलर सीजर है और जीन एडिटिंग के काम आती है। सिंपल सा था, कोई खास इश्यू नहीं, जिसने पढ़ा होगा कर सकता था। जीएस टू में आया है, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने ये रीअफर्म कर दिया है कि भाई जो जो माइनिंग एक्टिविटीज हैं उसके ऊपर स्टेट टैक्स लगा सकता है। इसके ऊपर काफी दिन केस चला और पहले स्टेट्स को नहीं लगाने देते थे, अब नाइन जजेस का बेंच आया, करीबन 25 साल से केस चल रहा था और फाइनली ये फैसला आया है कि भाई स्टेट्स के पास फुल पावर है टैक्स लगाने की, टैक्स करने की माइनिंग एक्टिविटीज को, बिकॉज उनके रेवेन्यूज भी आते हैं और उनके उनका स्टेट रिसोर्सेज वगैरह यूज हो रहे हैं तो उनका हक बनता है। एक जज ने मना किया, कहा कि इस इससे क्या होगा कि जो सेंटर स्टेट है उसमें कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो सकता है, इसमें उनके इंटरेस्ट हो सकते हैं या माइनिंग एक्टिविटीज को लेके माफिया वगैरह को बेनिफिट कर सकते हैं, इंटर स्टेट में राइवलरी पैदा हो जाएगी कि इस स्टेट में ज्यादा मिनरल्स हैं। अब मान लो छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा ये ये तो बहुत ज्यादा रिच हैं और हरियाणा है और ये सब हैं, यहाँ पर राजस्थान मान लो उस तरह के मिनरल नहीं है इतने महंगे जो रिच हैं, तो ये चीज हो सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया तो ठीक है कि उनको प्रॉफिट मिलना चाहिए इससे, इतना ही केस है, कुछ खास ज्यादा मतलब इसमें हमारे वैल्यू एडिशन नहीं है, आपको इतना पता होना चाहिए। The state legislature have the authority to tax mineral activities within their territories. ये प्रिंसिपल ऑफ फेडरलिज्म को दिखाता है, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है। तो फ्यूचर में आपको कोई मेंस में आंसर लिखना हो या इंटरव्यू में पूछना हो या प्री में आ जाए तो आप इसको ध्यान रखना। 25 साल से केस चल रहा था तो उसको अभी सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया है कि भाई इनके पास कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है, ये लगा सकते हैं। और जो माइंस एंड मिनरल्स करके एक एक्ट बना रखा है 1957 का, वो इसको रोकता किसी भी प्रकार से नहीं रोकता है। ठीक है, एक जस्टिस है नागारत्ना, इन्होंने मना किया है। इन्होंने कहा कि भाई जो स्टेबिलिटी है एक्सप्लोइट करने की वो खराब हो सकती है, अनहेल्दी कंपटीशन आ जाएगा स्टेट्स के बीच में। ठीक है, तो भाई अब कोर्ट ने बोल दिया है तो बता दिया है, अब वो बताएंगे कि भाई कोर्ट ये बाद में डिसाइड करेगा कि ये रेट्रोस्पेक्टिवली होगा कि हम इसको क्या बैक डेट में भी चालू कर सकते हैं या अभी तक सिर्फ इसको करंट में ही रखा जाए। इन चीजों के ऊपर अभी कोर्ट डिस्कस करेगा, जैसे ही कोई अपडेट आएगा आपको भी अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, जस्ट अ मिनट। आज दादरी में बारिश आई बहुत अच्छी, कई महीनों के बाद बहुत अच्छी बारिश आई है। चलो, 2019 में ऐसा ही क्वेश्चन आया था सैंड को लेके कि भाई सैंड एक माइनर मिनरल है, स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है नहीं है, इस तरह से पूछा गया था। इसमें ये कहा गया था कि भाई जो माइनिंग लीज है वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, लेकिन वो सेक्शन 15 जो है एमएमडीआर एक्ट, उसमें स्टेट गवर्नमेंट के पास भी पावर होती है। तो ये जो पावर का खेल, खेल है ये पॉलिटी से कर लेना अच्छे से, आई थिंक फेडरलिज्म वाले चैप्टर में आपको मिल जाएगा ये। ठीक है, आप ये क्वेश्चन देख भी लेना, इसको पॉज करके आ, इसको पॉज करके आप अटेम्प्ट भी कर लेना, ठीक है, या पीडीएफ में भी आपको मिल जाएगा।
यूनेस्को ने रिसेंटली इंक्लूड किया है चाइना की माइग्रेटरी बर्ड सेंचुरी है यहाँ पर आ, बोहाई सी के अंदर। बोहाई सी कहाँ पे है? जो येलो सी है उसके आसपास है। ये अपने एटलस में जाके मार्क कर लेना येलो सी कहाँ है। येलो सी का रंग येलो क्यों है? बिकॉज जो इसके ऊपर गोबी डेजर्ट है उसकी जो धूल है वो येलो रिवर के साथ आके इसके अंदर गिर जाती है, इस वजह से रंग येलो है। तो ये आपको मार्क कर लेना है। येलो सी हो गया, बोहाई सी हो गया, कोरिया बे हो गया, बोहाई स्ट्रेट भी यहीं पे होगी। रिवर कौन सी आती है? हुआंग हे। हुआंग हे रिवर है, या इसको हम येलो रिवर भी बोल सकते हैं। सेकंड लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट रिवर है चाइना की। पहली कौन सी है? पहली जो अपने यांगजे रिवर है वो है, ठीक है। आप चेक भी कर लेना, हम पहले भी कर चुके हैं। तो इसका नाम बोहाई सी या बो हाई बोल दिया, या पहले इसको गल्फ ऑफ चिली या गल्फ ऑफ पिचिली ऐसा कुछ बोलते थे। बीजिंग के आसपास है इसलिए इसका इंपॉर्टेंस ज्यादा है, ठीक है। यहाँ पर रिसोर्सेज वगैरह भी काफी हैं। चलो ये आ, ये गोलन हाइट्स को लेके है। ये ऐसे क्वेश्चन देखो आते रहते हैं कि जो मिडल ईस्ट वाला रीजन है, खास करके जो मेडिटेरेनियन को टच करती हुई कंट्री है, उनका क्वेश्चन हमेशा आता है कि कौन सी कंट्री मेडिटेरेनियन को टच करेगी। इस बार 2024 में भी नॉर्थ सी पूछा गया कि नॉर्थ सी को कौन सी कंट्री टच करती है, ये येलो सी है, मेडिटेरेनियन है। तो कई तरह के ऐसे ओशन होते हैं जिनको टच करते हुए क्वेश्चन आते रहते हैं, तो आप अच्छे से एटलस में इनको रखना। चलो अब देखो ये एडिटोरियल है। ये एडिटोरियल वैसे कुछ इसमें कोई खास मतलब इतना वो नहीं है पावरफुल कोई इन्फॉर्मेशन, लेकिन इसके लास्ट में ना इंडिया चाइना के रिलेशंस दे रखी हैं। ये आपका वन स्टॉप सॉल्यूशन है इंडिया चाइना के रिलेशंस को। अपना एक अलग से पेज बना लेना और इंडिया चाइना ऊपर लिख लेना। इंडिया चाइना के बीच में क्या क्या इश्यूज हैं इसमें सारे हाईलाइट कर रखे हैं। बहुत बढ़िया आर्टिकल है, ठीक है। देखो इशू क्या हुआ, जो चाइनीज टेक्नीशियन है उनको बुला रहे हैं फैक्ट्री वगैरह में ठीक करने के लिए, लेकिन इंडिया उनको रेस्ट्रिक्टेड वीजा दे रहा है। वीजा आने में देर हो रही है। देर क्यों हो रही है? बिकॉज उनके ऊपर आरोप लगते हैं कि भाई ये लोग मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं या फिर ये ये सस्पिशियस कैरेक्टर्स हैं, हो सकता है ये हमारी इंफॉर्मेशन भी चुराएं या इलीगल एक्टिविटीज में एंगेज होते हैं, ठीक है। हम उनको इस वजह से थोड़ा सा कॉशियस होकर उनको धीरे धीरे दे रहे हैं। लेकिन ये मेन आर्टिकल का जो पार्ट है ये कहना चाह रहा है कि इंडिया के पास इतनी एजुकेशन एबिलिटीज क्यों नहीं है, इंडिया के पास ऐसे टेक्नीशियन क्यों नहीं है कि हमें चाइना पे निर्भर होना पड़ रहा है। आल तो चाइना हमारा पड़ोसी है, लेकिन ऐसे पड़ोसी को हम आ, जितना हो सके दूर रखें, बिकॉज चाइना इधर मैकमोहन लाइन, अक्साई चीन में ही प्रॉब्लम कर रहा है, इधर अरुणाचल प्रदेश को भी अपना एरिया बता रहा है और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हर जगह इंडिया को ब्लॉक करता है। लेकिन हमारी मजबूरी है बिकॉज हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, हमारे ऊपर उनका कर्जा है अरबों खरबों का, तो हम कर नहीं सकते। देखो दिक्कत क्या है, एक तो भाई नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, दूसरा वीजा का भी रिस्ट्रिक्शन हमने कर रखा है।
2019 में हमने करीबन 2 लाख वीजा उनको दिए, लेकिन वायलेशन करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग है, इस तरह का लगता रहता है। तो अभी इनका इंटेंसिव स्क्रूटनी चल रहा है। हम क्यों मंगा रहे हैं इनको? बिकॉज हमारे पास स्किल डेफिसिट है, हमारे पास वो स्किल नहीं है कि हम इतने हाई लेवल चीज़ों को कर पाएं। बट उन्होंने पिछले 40 साल में उस चीज़ को बहुत ज़्यादा डेवलप कर लिया, इसलिए हमें उनकी जरूरत है। आप देखो कि हमारे पास जो इंटरनेशनल स्किल है, हमारे पास सिर्फ 15% स्टूडेंट के पास वो हैं, जो कि उनके यहाँ eighty five student, 85% Chinese students को हैं। तो हमारी अर्जेंट नीड है कि हम फॉरेन एक्सपर्टीज वगैरह जो ऐसी चीज़ें हैं उसमें अपनी बनाएं और अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट बनाएं। अब देखो चाइना सक्सेसफुली इस चीज को कर पाया। इसमें जो जानने वाली चीज है वो है कि इंडिया और चाइना की रिलेशन, ये हम आज ही करेंगे। अगली बार मैं इसी आर्टिकल को रेफर करूंगा, जब भी इंडिया चाइना की बात होगी मैं कहूंगा कि भाई 30 जुलाई वाला देख लेना, उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। बढ़िया, बहुत बढ़िया से बना के दिया है ये। देखो इंडिया चाइना की स्टार्टिंग में अगर हम देखें तो चाइनीज रेवोल्यूशन हुआ उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उनचास के आसपास, ठीक है। तो वहां डेमोक्रेसी खत्म हो गई। 1950 में इंडिया ने रिकॉग्नाइज किया पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को, पीआरसी को, जो आज प्रेजेंट गवर्नमेंट इनकी है। तो इंडिया, मैं मानता हूं कि इंडिया ने एक बड़ी गलती करी और इंडिया ने यूएन के अंदर सीट भी दिलाई चाइना को, और वही लोग हमारे सामने सांप बन के बैठे हैं। तो इंडिया ने रिकॉग्नाइज किया, डिप्लोमेटिक रिलेशन भी बनाई, हमने पंचशील एग्रीमेंट साइन किया कि भाई हम एक दूसरे का पीसफुल को एग्जिस्टेंस रखेंगे, लेकिन उन लोगों ने उस बात की शर्म वगैरह नहीं रखी। 1962 में हमारा चाइना के साथ बहुत भयंकर वार हुआ और बुरी, इंडिया की बुरी तरह हार हुई थी, ठीक है, काफी हम कमजोर हो गए थे। 1965 में फिर पाकिस्तान के साथ भी वार हुई, लेकिन पाकिस्तान को हमने नहीं छोड़ा, उनको लगा कि चाइना से कमजोर हो गया। फिर आप देखो कि तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, उन्होंने खुद ही चेंज करने की कोशिश करी थी, इस, इस वजह से कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, और अरुणाचल प्रदेश को भी वो बाद में क्लेम करने लगे। फिर धीरे धीरे उन्नीस सौ सत्तर अस्सी आया, फिर धीरे धीरे एक लिमिटेड डिप्लोमेटिक और ट्रेड वगैरह चलने लगा, और हमारे इंडिया की सोवियत यूनियन के साथ थोड़ी सी बनने लगी, जो यूएसएसआर था, इनकी नहीं बनती उसके साथ। धीरे धीरे फिर नॉर्मलाइज होने लगे। 1988 के आसपास राजीव गांधी ने विजिट किया चाइना को, धीरे धीरे एडवांस होने लगा। पोस्ट कोल्ड वॉर में थोड़ा ट्रेड वगैरह बढ़ने लगा। 2003 के बाद हमने स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स मैकेनिज्म अपनाया कि भाई जो बाउंड्री डिस्प्यूट है इसको अच्छे से कर लेते हैं ताकि हमारे बीच में कोई भी डिस्प्यूट ना रहे, बिकॉज दोनों ही बड़े देश हैं and they can not afford fighting, ठीक है। तो हम दोनों ही नहीं चाहते थे कि हमारे बीच में फाइट हो, बट चाइना इस बात का फायदा उठा रहा है, ठीक है। तो 2017 में जैसे डोकलाम के ऊपर स्टैंड ऑफ हुआ, डोकलाम कहाँ पे है? ये जो अपना भूटान और सिक्किम वाला एरिया, यहाँ पर आपस में स्टैंड ऑफ हुआ, ना वो लेना हम मिले। 2020 में गलवान वैली के अंदर भी क्लैश हुए, लात गुस्से चले थे, करीबन 20-22 लोग हमारी तरफ से शहीद हुए थे और उनके भी 35-40 तो मरे थे, लेकिन उन्होंने उनको शहीद का दर्जा भी नहीं दिया और कहा कि हमारा तो कोई मरा ही नहीं है, ठीक है। तो इस हिसाब से है। अब चाइना और इंडिया के साथ हमारे प्रॉब्लम क्या है? एक तो है फाइव फिंगर पॉलिसी, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है ये पुअरली डिमार्केटेड है, तो आसपास के जो एरिया है जैसे लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर ये मंडराता रहता है, ये पांच जगहों पे, ठीक है। तो पचास साठ हजार ट्रुप्स उन्होंने भी लगा रखे हैं, हमने भी लगा रखे हैं। दूसरा है जो हमारा बॉर्डर है, यहाँ पर है सलामी स्लाइसिंग स्ट्रेटेजी। ये चाहते हैं कि हम धीरे धीरे यहाँ गांव वगैरह बसाने लग जाएं और हमारा कंट्रोल हो जाए, और ये बोलने लग जाए कि ये तो हमारे कभी से हमारे ही गांव थे। तो करीबन आप देखोगे तो सिक्सटी सिक्स ट्वेंटी एट गांव वगैरह पहले ही बसा बसा चुका है। फिर इनका इनिशिएटिव है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। जो पुराना सिल्क रूट होता था उसकी जगह इन्होंने बीआरआई बनाया है। और दिक्कत क्या है, इंडिया ने इसको ज्वाइन नहीं किया, बिकॉज इंडिया का जो जम्मू कश्मीर वाला एरिया है ये वहां से होके जाता है, ठीक है, सीपैक के नाम से, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो हमारे आ, मतलब गले की हड्डी बना हुआ है सीपैक, याद रखना ये वर्ड, ठीक है। इसके बाद इनकी पॉलिसी है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स। जितने भी जितने भी नेवल पोर्ट है इंडिया के चारों तरफ, वहां पर ये अपना कंट्रोल बढ़ा रहा है और इंडिया को घेर रहा है। जैसे आप श्रीलंका का देखोगे, इन्होंने उनका श्रीलंका का जो जो नेवल पोर्ट था उसको इन्होंने ले लिया, हम्बनटोटा। फिर आसपास मालदीव, मॉरिशस, हर जगह ये अपने पैर फंसा रहा है। फिर है इनकी डेब्ट ट्रैप पॉलिसी। डेब्ट ट्रैप क्या होता है कि आप किसी को इतना पैसा दे दो वो, वो वापस ही ना लौटा पाए, और वो आखिर में क्या करना पड़े, उसको अपनी जमीन बेचनी पड़े या चाइना को अधिकार देना पड़े। तो जगह जगह चाइना डेब्ट ट्रैप में फंसाता है। इसको इसको चेक बुक डिप्लोमेसी भी बोलते हैं। आप पैसा फेंको और वहां तमाशा देखो। अब मान लो कोई मेरा कोई दुश्मन है, उसके घर में शांति है, मैं क्या करूं, उसके साइड वाले घर को भंगड़ा पार्टी को दे दूं, वो सारी रात भंगड़ा बजाएं, बीन बजाएं, मेरा पड़ोसी सो ही ना पाए, काम पे ना जा पाए, तो ऑटोमेटिकली वो उसमें उलझा रहेगा। तो ये हमारे चारों तरफ उलझाने की तकनीक है। इसके अलावा इंडिया की दिक्कत भी है कि हमारा इनके ऊपर डिपेंडेंसी है, हमारा 83 बिलियन का डेफिसिट है, ठीक है, और खासकर ऐसे मटेरियल जो हमें कहीं और से भी नहीं मिल सकते ना हम खुद प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, खासकर कि रेयर अर्थ मटेरियल जो वगैरह हैं या आईटी इंडस्ट्री में होते हैं। ये है पानी को लेकर डिस्प्यूट है, जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है वो भी तिब्बत से आती है और तिब्बत में इसको सांगपो बोलते हैं, तो वहां इन्होंने उसके ऊपर डैम बनाने स्टार्ट कर दिए हैं। और उसका पानी को लेकर ये हमेशा कभी भी उस पानी का मोड़ मोड़ सकते हैं, हमारा पूरा प्रॉब्लम हो जाएगा। अब साउथ चाइना सी है, साउथ चाइना सी को ये खुद का क्लेम करते हैं कि हमारा है, हमारा पर्सनल स्विमिंग पूल है, ऐसे क्लेम करते हैं। और वहां इन्होंने बाकी देशों के जो आइलैंड्स हैं उसको अपना मानता है। तो इन्होंने अपने उन्होंने अपनी खुद की लाइन बना रखी है जिसको ये बोलते हैं नाइन डैश लाइन, ठीक है। नाइन डैश लाइन इन्होंने बना रखी है कि इससे इधर इधर हमारा है, लेकिन वो भी डिस्प्यूटेड है। तो जो इंडो पैसिफिक वगैरह न्यूज में रहता है इसी कारण रहता है, बिकॉज चाइना यहाँ प्रॉब्लम कर रहा है। रिसेंट में वियतनाम ने इन्विटेशन दिया इंडिया को कि भाई आओ हमारे देश में ऑयल और नेचुरल गैस में इन्वाइट करो, तो चाइना को वहां पे मिर्ची लग गई कि भाई तो इंडिया क्यों आके प्रॉब्लम कर रहा है, because India is a great डेमोक्रेसी और वर्ल्ड लीडर बनने वाला है। तो बेचारा वियतनाम को तो वो कंट्रोल कर, लेकिन जब बड़े प्लेयर आ जाते हैं तो उनको दुख होता है, ठीक है। तो इस वजह से प्रॉब्लम कर रहा है। रिसेंट में हमने वियतनाम को अपनी मिसाइल भी आ, सेल करी, ब्रह्मोस, कि भाई तुम गोला फेंको उधर। तो दुश्मन जब मजबूत होता है तो दुख तो होता ही है, ठीक है, इस हिसाब से। अब देखो इंडिया और चाइना का जो बायलेटरल ट्रेड है, हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर हो गया। हम इनको क्या इंपोर्ट कर रहे हैं, सॉरी हम इनसे क्या इंपोर्ट कर रहे हैं, electronic equipment, machinery, organic chemical, iron, steel. हम इनको क्या भेज रहे हैं, कॉटन, जैम, कॉपर और ऑर्गेनिक केमिकल, मशीनरी वगैरह हम इनको भेज रहे हैं, ठीक है। अब देखो चाइना को काउंटर करने हमारे पास क्या, हमने क्वाड बना रखा है, इसमें इंडिया, सॉरी चाइना तो नहीं हो सकता, इंडिया, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया, चारों देश मिलकर इसका काउंटर में है। इसके अलावा हमने international north south trade corridor बनाया है, ठीक है। वैसे तो ये बहुत पुराना है, 2000 में इनिशिएट किया गया था, लेकिन अभी फिलहाल ये न्यूज में है कि हम इंडियन ओशन को कनेक्ट कर देंगे पर्शियन गल्फ से होते हुए, ईरान से होते हुए नॉर्थ यूरोप और रशिया तक जाएंगे, मतलब इंडियन ओशन से लेकर रशिया जाएंगे, पूरा चाइना के बाहर बाहर से ईरान होते हुए। तो ये भी एक अच्छा खासा वो है। इसके अलावा जैसे उन्होंने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी अपना रखी है, हमने नेकलेस ऑफ डायमंड स्ट्रेटजी अपना रखी है। आप गूगल करना नेकलेस ऑफ डायमंड पॉलिसी, उसमें एक गूगल इमेज में जाना, वो सारे पोर्ट दिखा देगा जो इंडिया ने खरीद रखे हैं। इंडिया ने भी उसको चारों तरफ से घेरना स्टार्ट कर दिया है उसके साथ साथ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन है, ठीक है, ये अपना आई थिंक मालदीव्स में इसका हेडक्वार्टर है, I don't know exactly, मुझे ध्यान नहीं है, बट ये ध्यान रखना, ठीक है। इसमें इक्कीस कंट्री हैं और जिन जिन को इंडियन ओशन की बाउंड्री लगती है उन देशों ने बना रखा है अपना ट्रेड इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ताकि हम साथ में रहेंगे तो कुछ बेहतर निकाल पाएंगे। तो ये हमारे एक बहुत अच्छा आर्टिकल मैं कहूंगा इंडिया चाइना के रिगार्डिंग। तो आपका सारा से इससे बाहर इंडिया चाइना में कुछ भी नहीं है। अगर हम मैपिंग की बात करें इंटरनेशनल बॉर्डर्स की, तो देखो ये 17 पैरेलल, 20 पैरेलल, ऐसे कई बार स्टेट पीसेस वगैरह में आते रहते हैं। पैरेलल का मतलब क्या है, लेटीट्यूड। तो जो भी लेटीट्यूड जहां से गुजरता है उसको दो देशों के बीच में बाउंड्री बनाता है, तो हम उसको बना सकते हैं। जैसे सेवनटीन्थ पैरेलल है, ये साउथ वियतनाम नॉर्थ वियतनाम के बीच में बाउंड्री हुआ करती थी, लेकिन बाद में 1976 में मर्ज हो गया, एक ही वियतनाम रह गया, तो आज की वैल्यू नहीं है। ट्वेंटियथ पैरेलल है, ये लीबिया और सूडान के बीच में है। 22 पैरेलल है इजिप्ट और सूडान के बीच में। 25 पैरेलल है मॉरिटेनिया और माली के बीच में। 31st parallel है ईरान इराक में, ठीक है। ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट दो ही है, 38 पैरेलल, 49 पैरेलल, यही अक्सर पूछे जाते हैं, बाकी तो सिर्फ कहने को नाम नाम है। 38 पैरेलल है नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में, और 49 पैरेलल है यूएसए और कनाडा के बीच में। ये दो ही आपको याद रखनी है, ठीक है। अपने एटलस में मार्क कर सकते हो।
और ये पेपर में भी आ सकता है, पीवाईक्यू में आए भी हैं। चलो तो भाई आ, हमारे जो पांच क्वेश्चन हैं आज के वो ये हैं। इंटरनेशनल बाउंड्री जो कनाडा और यूएसए के बीच में है उसको हम किस नाम से जानते हैं? अभी हमने ऊपर देखा कौन सा पैरेलल है। नाइन डैश लाइन क्या है ये आपको बताना है, ठीक है। तीसरा है, ये अपने आप कैसे चल रहा है, मक्खी मक्खी बैठी है, इसको मक्खी चला रही है। चलो तो नाइन डैश लाइन आपको बताना है क्या चीज है। मेकादतु प्रोजेक्ट किस स्टेट के अंदर लोकेटेड है ये आपको बताना है, ये हमारी हेडलाइन थी। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल को हेड कौन करता है ये आपको बताना है। Terminal high altitude area defence third ये क्या है, रिसेंटली न्यूज में था, मतलब 2017 का है वैसे तो। तो ये पांच क्वेश्चन आपको बताने हैं। तो ये हमारा थर्टी का हो गया। अब हम देख लेते हैं थर्टी फर्स्ट का। बहुत सिंपल सिंपल है, स्मॉल स्मॉल स्टेप्स लेते जाओ, बिग बनाते जाओ। एक साल जिसने करंट अफेयर देख लिया ना, करंट अफेयर का मास्टर हो जाएगा एक नंबर। तो ये हमारा थर्टी फर्स्ट जुलाई का रहेगा। अगेन सेम इंफॉर्मेशन, इसको हम स्किप कर सकते हैं इस बार। देखो अभी आ, केरला के वायनाड में एक दुखद घटना हुई, यहाँ पर लैंडस्लाइड हो गया और 122 लोगों की डेथ हो गई है, करीबन 100 से ज्यादा घायल भी हैं और गॉड फॉरबिड्स उनमें से भी बहुत से लोगों की डेथ होने वाली है बिकॉज वो क्रिटिकल कंडीशन में है, तो ये टोल बढ़ सकता है। तो ये नेचुरल डिजास्टर है वैसे तो, लेकिन इसको भी मैन मेड डिजास्टर कहा जा रहा है। देखो जो गदगिल कमेटी बनाई गई थी, उन्होंने पहले से बताया था, आज से करीबन 20 साल हो गए कि भाई 20 तो नहीं, आई थिंक 2012 में आया था, तो 12-13 साल हो गए। उन्होंने पहले ही रिकमेंडेशन दिए थे और केरला ने इसको इग्नोर किया, उसकी वजह से ऐसा डिजास्टर हुआ है। और इन्होंने कहा है गदगिल ने कि भाई अगर नहीं आप संभले तो फ्यूचर में वैसे होंगे। India's open ecosystem facing an unusual threat encroaching trees. तो ये जो खुले ग्राउंड है, ग्रासलैंड्स हैं, इसमें कह रहा है कि बहुत सारी जो घास वगैरह है वो ऐसी उग रही है जो डाइवर्सिटी को मार रही है, मोनोकल्चर बढ़ रहा है। तो ये उसके ऊपर आर्टिकल है। यूनाइटेड स्टेट्स ने यूएई को ओवरटेक कर लिया है, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट एलएनजी सप्लायर बन गया है, लिक्विफाइड नेचुरल गैस, ठीक है। Niger Benin export pipeline in the Niger, तो जो नाइगर कंट्री है वहां पे पाइपलाइन को खतरा हो गया, बिकॉज वहां पर आपको पता ही है कि अफ्रीका में इंस्टेबिलिटी है, तो वो किसी का कुछ नहीं मानते, अपने पैसे के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, लोगों को मारना, बेचना, काटना, कुछ भी कर सकते हैं। A licence Raj for digital content creators. अब जो डिजिटल कंटेंट क्रिएटर्स हैं ये काफी तेजी से बढ़ रहे हैं और इनका जो इन्फ्लुएंस है पॉलिटिक्स पे, मीडिया पे, फैमिली पे, वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। तो इनको भी रेगुलेट करने के लिए कुछ ऐसा बनाया जा रहा है। अभी तो बिल आया है, अभी एक्ट नहीं आया है, तो बिल आए तब, एक्ट आए तब अच्छे से देखेंगे, अभी सिर्फ ओवरव्यू लेंगे और इंटरनेशनल जो बॉर्डर है आज हम वो देखेंगे।
देखो बड़ी दुखद खबर है कि भाई डिवास्टेटिंग लैंडस्लाइड हुआ है केरला में और वायनाड डिस्ट्रिक्ट में ही हुआ है, जहां से हमारे राहुल गांधी जी सेलेक्ट होके आए थे एक बार। 122 लोग एटलीस्ट यहाँ मर गए हैं और 197 अभी भी इंजर्ड हैं, इसमें से भी बहुत से लोगों की जान जा सकती है। तो ये वाटर लॉक्ड हिलोक था, तो लैंडस्लाइड के वही सब कारण होते हैं ज्योग्राफी में आप पढ़ते आए होंगे। एक तो हैवी रेनफॉल होना, फिर वहां पर स्टीप स्लोप होना, फिर उसके बाद क्या होता है वेजिटेशन वहां पर कट जाती है तो वो मिट्टी ढीली हो जाती है और धीरे धीरे पानी रिस रिस के वो एकदम से ग्रेविटी से बह जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन में हमें क्या करना है कि भाई कॉजेज हमको पता होना चाहिए, सॉल्यूशन हमको पता होना चाहिए। सॉल्यूशन पहले से ही कमेटी द्वारा दिए जा चुके हैं कि भाई यहाँ पर डिफॉरेस्टेशन बंद करो, एफॉरेस्टेशन करो, इसको सेंसिटिव एरिया घोषित करो, यहाँ पर माइनिंग एक्टिविटीज बंद करो, ठीक है, यहाँ पर पानी वगैरह जो है वाटर लॉगिंग ना होने दो। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, एक वो बना सकते हैं, रिटेनिंग वॉल बना सकते हैं, जाल बिछा सकते हैं, इस तरह कुछ काम हम कर सकते हैं। तो अब इसके कारण देखते हैं। या आप देखोगे तो बहुत भयंकर मतलब दृश्य है, देखा भी नहीं जाए ऐसा दृश्य हो गया। वायनाड के थ्रू काबिनी रिवर बहती है जो कि कावेरी की ही ट्रिब्यूटरी है और ये वायनाड के आसपास ओरिजिन होती है। यहाँ पर फेमस वायनाड लाइफ सेंचुरी भी है। पॉसिबल रीजन क्या हो सकते हैं, हैवी रेनफॉल मैंने आपको बताया, फिर भाई हिली टेरेन है, शार्प शार्प स्लोप्स हैं, इसकी वजह से क्या होता है कि बहुत ज्यादा हो जाता है। और आ, ये कोई मतलब अनएक्सपेक्टेड घटना नहीं है। इसरो के द्वारा एक एटलस निकाली जाती है, land landslide atlas of India. उसके अंदर पहले से बता रखा था कि भाई जो केरला है टॉप थर्टी डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो लैंडस्लाइड के, उसमें दसवें नंबर पे आता है। तो जो लैंडस्लाइड एटलस रिलीज करी गई इसरो के द्वारा, उसमें पहले से बता रखा था, ठीक है। ये क्वेश्चन बनता है प्रीलिम्स में कि लैंडस्लाइड एटलस ऑफ इंडिया किसके द्वारा रिलीज की जाती है, तो वो इसरो के द्वारा की जाती है, ठीक है। जब ऐसी बहुत सारी बारिश होती है तो सोइल सेचुरेट हो जाती है और वो बहस चलती है। ग्रीन कवर का लॉस हो चुका है, क्लाइमेट चेंज तो ऑब्वियसली है ही, और जो माइनिंग वगैरह है या एनवायरमेंटल नॉर्म्स उसको नेग्लेक्ट किया गया है। जो माधव गाडगिल है, इनकी कमेटी बनाई गई 2011 में, किस नाम से, वेस्टर्न घाट इकोलॉजी एक्सपर्ट पैनल। तो इन्होंने पहले से बताया था कि भाई सेंसिटिव है, इसको इसको अलग रखो, उनकी बात नहीं मानी गई, इस वजह से ये झेला जा रहा है, ठीक है। चलो, तो पैनल पहले से बताया था, इंप्लीमेंट हुआ नहीं। अब हम कर क्या सकते हैं, क्वेश्चन यही आएगा ना कि recent landslides have created havocs, suggest some measures to control it, ऐसा कुछ आ सकता है। देखो एफॉरेस्टेशन करो भाई, वेजिटेशन लगाओगे तो सोइल स्टेबलाइज होगी, सोइल इरोजन कम होगा। प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम होता कि वो सैचुरेशन ना हो। स्लोप को रीइंफोर्समेंट करो, रिटेनिंग वॉल बनाओ, टेरेसिंग बनाओ। कंस्ट्रक्शन जो उसको स्ट्रिक्ट रेगुलेशन करो, क्योंकि टूरिज्म के चक्कर में ऐसे बहुत सारे कंस्ट्रक्शन कर दिए जाते हैं जो कमजोर बना देते हैं। सोइल कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस है, कंटूर प्लाविंग है, क्रॉप रोटेशन ये कराओ। अर्ली वार्निंग सिस्टम हो, जब वो होने लगे तो कुछ ऐसी वार्निंग क्रिएट करो लैंडस्लाइड मॉनिटरिंग की। पब्लिक अवेयरनेस करो कि भाई कैसे बचाया जा सकता है, कैसे रोका जा सकता है। रिफॉरेस्टेशन करना है, ठीक है, जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है उसको हम वापस करेंगे। तो अब यहाँ पर भाई नेशनल लैंडस्लाइड ससेप्टिबिलिटी मैप है, ये एक लैंडस्लाइड एटलस जो बनाई गई थी इसरो के द्वारा, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर था, इसरो के अंडर ही था। तो इन्होंने पूरे कंट्री में हॉटस्पॉट ऐसे ढूंढे थे, उनमें से ये भी था। सबसे ज्यादा जो टॉप स्टेट थे लैंडस्लाइड की वो था मिजोरम। मिजोरम में पिछले 25 साल में 12,000 से ज्यादा लैंडस्लाइड हुई है। सेकंड नंबर उत्तराखंड आता है। अगर हम डिस्ट्रिक्ट वाइज बात करें तो भाई मैक्सिमम लैंडस्लाइड एक्सपोजर अरुणाचल प्रदेश के 16 डिस्ट्रिक्ट को है, केरला को 14 डिस्ट्रिक्ट्स को है। तो ये पहले से ही पता था, तो मतलब कोई नई बात नहीं है, हमने मेजर नहीं लिए उसका हम भुगत रहे हैं। अब ये माधव गाडगिल है, काफी अब तो एजड हो चुके हैं, इन्होंने कहा कि भाई मेरी बात आपने नहीं मानी, मैंने तब भी कहा था कि भाई ये बहुत ज्यादा सेंसिटिव एरिया है, तो इन्होंने जो बताया वो माना नहीं गया। तो डिजास्टर में उन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि it's a man made disaster, ठीक है, इन्होंने ऐसा बोला है। आप क्लाइमेट चेंज तो बोल ही रहे हो, लेकिन आ, इन्होंने क्या कहा है, Wayanad disaster is a man made disaster. तो इन्होंने जो क्रूशियल इकोनॉमिक रिकमेंडेशन थी उसको नेग्लेक्ट किया गया है। अभी नहीं करते तो भाई हो सकता है यहाँ पर तैयारी अच्छी होती। तो 2011 में इन्होंने बताया था कि भाई ऐसा दो हिस्सों में बांट लेते हैं, सेंसिटिव नॉन सेंसिटिव, और जो जोन वन है वहां पर कुछ भी नहीं किया जाएगा, लेकिन हॉटस्पॉट वगैरह होते हुए भी वहां पर स्ट्रिक्टली कुछ नहीं किया गया। तो अब ये कह रहे हैं कि भाई इसकी जो रिपोर्ट्स हैं उनको रेजिस्टेंस हुआ। अब देखो कोई भी रिपोर्ट आती है तो किसी ना किसी नुकसान तो होगा। अब मान लो सेंसिटिव जोन से लाखों करोड़ों रुपए का जो रॉ मटेरियल है वो बाहर जा रहा है, टूरिज्म हो रहा है, तो डेफिनेटली स्टेट को पसंद नहीं आएगा। और जिस जिसके खुद के लोग नहीं मरते ना परिवार के, उसको ज्यादा फर्क पड़ता नहीं है। अब मान लो यू, तीन यूपीएससी एस्पिरेंट डूब के मर गए यहाँ ओल्ड राजेंद्र नगर में, आप सबको पता होगा, लेकिन हम यहाँ बैठ के उनके लिए सिर्फ एक दिन का सिंपैथी दे सकते हैं कि भाई चलो बुरा हुआ, लेकिन जिनके बच्चे चले गए क्या हम उनका दुख बांट सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। और फ्यूचर में ऐसा ना हो, हमें इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता है एज ए सोसाइटी, ठीक है। ऐसा लगता है चलो प्रोटेस्ट होगा, हफ्ते दस दिन बाद चले जाएंगे। अब वहां पे तीन लोग मरे तो एकदम से सारी बिल्डिंग सील करने लग गए और केसेस वगैरह खुल गए पुराने, लेकिन एक महीने बाद छह महीने बाद भूल जाएंगे लोग। अब यहाँ पर 122 लोगों की डेथ हो गई है, वहां तीन लोगों की डेथ हुई है, तो अब इमेजिन करो कि इनकी लाइफ उनकी लाइफ में कोई डिफरेंस थोड़ी ना है। वो स्टूडेंट थे, ये भी तो किसी के बच्चे होंगे, किसी का फादर होगा, कोई फैमिली ब्रेड विनर होगा। तो इस तरह की चीजें एज ए हमें सोसाइटी जब तक इवोल्व नहीं होंगी या या गाइडलाइंस बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं होंगी तब तक ये होते रहेंगे। गाडगिल जी भी यही कह रहे हैं अगर आपने इको सेंसिटिव जोन वाले गाइडलाइन नहीं जारी करी तो फ्यूचर में भी ऐसा होगा। चलो गुड इनफ। अब देखो पेज सेवन पे एनवायरनमेंट का है कि जो इस तरह के ओपन हमारे ग्राउंड है, जो ग्रासलैंड कह सकते हो, तो यहाँ पर डिस्टर्बेंस देखी जा रही है, मोनोकल्चर आ रहा है, एक पर्टिकुलर टाइप की जो वैरायटीज हैं वो बढ़ती जा रही हैं। और मोनोकल्चर से क्या होता है कि एक डाइवर्सिटी खतरे में आती है, डाइवर्सिटी खतरे में आती है तो जीव जंतु हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाते, बिकॉज हर जीव जंतु अपने ही आ, आ, ये समझो कि एक पर्टिकुलर कंडीशन में जिंदा रहता है। उसका ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेड़ चाहिए, कुछ पर्टिकुलर पेड़ के ऊपर पर्टिकुलर जीव जिंदा रहते हैं। तो इस हिसाब से ये कह रहे हैं कि भाई ये ट्री कवर है ये बढ़ रहा है, लेकिन ये अलार्मिंग है हमारे लिए, जो नेटिव स्पीसीज हैं वो डिक्लाइन हो रही हैं, तो ये हमारे लिए खतरे का निशान है, हमें संभल जाना चाहिए। और ये स्टडी पब्लिश करी गई तो इसमें कह रहे हैं कि भाई ओवर ग्रेजिंग हो रही है, इंटेंसिव एग्रीकल्चर प्रैक्टिस हो रही है, इस वजह से हो रहा है। तो इस चीज को नाम क्या दिया गया, आपको ये वर्ड ध्यान रखना है, वुडी एनक्रोचमेंट। तो वुडी एनक्रोचमेंट क्या होता है, जो ओपन हैबिटेट होते हैं, खुले ग्राउंड होते हैं, उसके अंदर ट्री और श्रब्स की डेंसिटी बढ़ जाती है और एक होमोजेनाइजेशन हो जाता है। होमो का मतलब क्या होता है, सिमिलर सा, कुछ वैरायटीज ही बढ़ती जा रही हैं, इस वजह से जो नीचे वाले जानवर हैं या अदर हैं उनको दिक्कत होने वाली है। ठीक है, तो कोई खास वो नहीं है कि भाई लॉन्ग टर्म में हमें इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेंटेन करना चाहिए, सिर्फ इतना ही इससे मैसेज है। चलो, डिटेल रिसर्च होना चाहिए, कंक्लूजन होना चाहिए, वो तो है ही। इस तरह क्वेश्चन 2021 में आ चुका है, vegetation of savanna consist of grassland. तो आप इसको आराम से पॉज करके एक बार पढ़ना और सोल्व करके देखना क्या समझ में आता है, नहीं समझ में आता तो कमेंट करना, अगले क्लास में समझा देंगे। चलो भाई, प्रीलिम्स के हिसाब से एक फैक्ट है कि यूएस ने यूएई को ओवरकम कर लिया है, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट एलएनजी सप्लायर बन गया है। कहने का मतलब ये है कि इस तरह के फैक्ट पेपर में डेफिनेटली आते हैं कि भाई लार्जेस्ट कौन है, सेकंड कौन है, थर्ड कौन है, तो हमें मोटा मोटा पता होना चाहिए हम एलएनजी कहाँ से लेते हैं। अब एलएनजी हम सेकंड हाईएस्ट पहले यूएस से लेते थे, अब यूएस का हो गया है, तो हमें फर्स्ट भी पता होना चाहिए। तो फर्स्ट मेरे हिसाब से जब याद आ रहा था कतर जो था वो लार्जेस्ट सप्लायर है एलएनजी का, ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है, यूएस सेकंड बन गया, इतना ध्यान रखना है इन्फॉर्मेशन। इस तरह के देखो एलएनजी पे क्वेश्चन अगर आएगा तो कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है, कि भाई सेंटर कहाँ बना, सेपरेट कैसे हुआ, केमिकल प्रोसेस पूछ लेंगे, तो इसको भी आराम से प्रैक्टिस करना। इसका उत्तर वन एंड थ्री है, इसमें इसमें लोकेशन चेंज कर दिया, हसान दाहे जाना था हसान कर दिया, या तो वो फर्स्ट सेकंड नंबर में खेलता है कि फर्स्ट है सेकंड है, या फिर लोकेशन में चेंज करता है जो एग्जामिनर है। थोड़ा सा ध्यान से आपको पढ़ना पड़ेगा। ये चाइना के द्वारा बनाई गई एक नाइजर बेलाइन एक्सपोर्ट पाइपलाइन है, इसके ऊपर खतरा मंडरा गया है इंटरनल सिक्योरिटी क्राइसिस के दौरान। तो यहाँ पर जो मिलिट्री कू है वो नाइजर की गवर्नमेंट को टॉपल कर चुका है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि ये नाइजर कहाँ है और यहाँ कौन कौन सी रिवर है। नाइजर वाला जो एरिया है, जो ट्रेंड पिछले दो तीन साल से दिख रहा है, यूपीएससी क्या करता है कि कोई भी कॉन्फ्लिक्ट एरिया है उसके आसपास की चीजें पूछता है। मान लो किसी देश में कॉन्फ्लिक्ट हुआ, वहां से कोई बड़ी चीज निकल रही है, या उसकी बाउंड्री या उसकी कैपिटल या वहां के मिनरल्स, ऐसी चीजें हैं, तो नाइजर को अपने मैटलेस में देखना और थोड़ा सा ऑब्जर्व करना कि यहाँ पर क्या चल रहा है।
ठीक है, जैसे Aral Sea, Black Sea, Lake Baikal, तो जितने भी ओशियन, सी, रिवर, लेक, ये तो आपके रटे होने चाहिए। ठीक है, धीरे धीरे हम रट भी लेंगे, ट्रिक से याद करो तो बढ़िया है। देखो डिजिटल कंटेंट क्रिएटर्स के लिए एक बिल आने वाला है, बिल आया अभी तो, बिल का नाम क्या है? ब्रॉडकास्टिंग रेगुलेशन बिल 2024। जो ये कंटेंट क्रिएटर्स हैं ये कुछ भी बोल रहे हैं, इनके ऊपर रेगुलेशन नहीं हो रहा था। अब मान लो मेरा यूट्यूब चैनल है और मैंने खोल दिया और मैं कुछ भी बोलने लग गया, ये ये इशू जहां तक मैं रिलेट कर रहा हूं, बिकॉज इलेक्शन से पहले ध्रुव राठी ने बहुत कुछ बोला प्रेजेंट गवर्नमेंट के बारे में, ठीक है, आ, बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया। अब उनके ऊपर कंट्रोल करने के लिए कुछ था ही नहीं हमारे पास उसके चैनल को ब्लॉक करने के लिए, तो अब एक रेगुलेशन आ जाएगा तो प्रॉपर हो पाएगा, वो सभी के लिए हो पाएगा कि आप लिमिटेड बोलो, बिकॉज लोगों को ब्रेन वॉश किया जाता है। अब मैं एक आदमी के बारे में एक साल से बुरा ही दिखाई जा रहा हूं तो आपका मन डेफिनेटली बायस हो जाएगा और आपको फैक्ट के साथ दिखाया जाएगा, ये देखो सेंसस ये कहता है, ये कमेटी ये कहती है। Nobody is going to verify कि कौन सी कमेटी में ये बोला गया, मैं जाके देखने वाला नहीं हूँ। स्क्रीन पे चार पांच पर्चे आएंगे, उसको हाईलाइट करेंगे और नमस्कार दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, ऐसे करते करते आपको ब्रेन वॉश कर दिया जाएगा। ठीक है, तो उसको एक गवर्नमेंट करने वाली है, खासकर डिजिटल मीडिया है, कमेंट्री है, न्यूज है, तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का जो इन्फ्लुएंस है उसको रेगुलेट किया जाएगा। रेगुलेट एंड सेंसर, बैन नहीं कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं। ठीक है, तो इन्फ्लुएंस बढ़ता जा रहा है वोटर्स के ऊपर, उस वजह से ये है। तो भाई आप ये देखो कि 29% जो सर्वे, एक सर्वे किया गया, 29% लोगों ने कहा कि वो रेगुलरली पॉलिटिकल कंटेंट को डेली मीडियम, डेली लेवल पे कंज्यूम कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे, यूट्यूब पे, हर जगह, मतलब वीडियोस फॉर्मुलेट होती हैं, सर्कुलेट होती हैं, तो इस हिसाब से ये है। अब देखो इसका काम क्या होगा, सिंपल सा है, अगर आपको नहीं भी आता ना तो मैं आपको सिखाता हूं कि कैसे। अब मान लो ये मीडिया रेगुलेशन एक्ट बन गया, आपसे प्रोविजन पूछ लिया, आपको नहीं आता, तो आपको यहाँ पे आंसर राइटिंग आपकी चेक होती है। कोई भी मीडिया रेगुलेशन होगा तो वो क्या चेक करेगा, नंबर वन की वो रेगुलेट करेगा, नंबर दो आ, कोई ना कोई बॉडी बनाई जाएगी, नंबर तीन उसका ये समझो कि कोई ना कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी किसी को दी जाएगी, मतलब इतना हो सकता है, या अगर कोई रेगुलेशन आ रहा है तो फाइन भी हो सकता है, जेल भी हो सकती है, लाइसेंस कैंसिल भी होगा, ठीक है, और क्या हो सकता है। तो इस तरह से उसमें कुछ चैलेंजेस भी होंगे। चैलेंजेस ये होंगे कि भाई फ्रीडम, जो फ्रीडम है बोलने की आज़ादी, वो कर्व हो जाएगी, पॉलिटिकली लोग टारगेट किए जाएंगे, जो सच बोल रहा है उसको भी नहीं बोलने दिया जाएगा, है ना। तो इससे इसका मिसयूज हो सकता है, या इसमें कुछ लेकुनास भी होंगे कि भाई आ, कि कौन डिसाइड करेगा कि ये चीज कर्ब करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। एक इंडिपेंडेंट बॉडी तो नहीं होगी, गवर्नमेंट का ही एक्ट है तो गवर्नमेंट के अगेंस्ट तो बोल ही नहीं पाओगे, तो गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म खत्म हो जाएगा। तो दोनों तरह के फैक्टर्स हैं। तो देखो एक तो क्लासिफिकेशन करेंगे डिजिटल का और ओटीटी का। ओटीटी पे भी बहुत ज्यादा अब्यूज लैंग्वेज चल रही है, तो इनके सामने कंप्लायंस रेगुलेशन रखे जाएंगे, आपको ये कंप्लायंस करना पड़ेगा, सेंसरशिप वगैरह आपके सामने होगी। इश्यूज क्या आएगा कि भाई गवर्नमेंट का कंट्रोल बढ़ जाएगा, डेफिनेटली बढ़ेगा, गवर्नमेंट का एक्ट है तो। ब्यूरोक्रेटिक पॉलिटिसाइज सिस्टम होगा, आर्बिट्रेरी एनफोर्समेंट होगा। वे फॉरवर्ड क्या है कि देखो एक कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट बनानी चाहिए कि भाई उनका जो संविधान का जो राइट है डेमोक्रेटिक एक्सप्रेशन का, article 19 freedom of speech expression, वो रखना चाहिए। जो चीजें हैं वो सारी ट्रांसपेरेंट हो कि भाई ये रूल है, इस पे लगाया, ऐसे लगाया, उसमें आपको ट्रांसपेरेंसी रखनी पड़ेगी। प्रिसाइज और क्लियर प्रोविजन हो, भाई ये लिमिट होगी, वेगनेस नहीं होगी। इंडिपेंडेंट एक ओवरसाइट मैकेनिज्म भी हो, वो गवर्नमेंट से हटके वो आदमी हो तो वो इसमें आना चाहिए। और आपको सेफ गार्ड भी करना होगा डिजिटल राइट्स का, बिकॉज जो रेवोल्यूशन है वो डिजिटल मीडिया से ही आ रहा है, ठीक है। आपको बैलेंस रखना पड़ेगा। कंक्लूजन में क्या लिखोगे, फ्रीडम का और रेगुलेशन का बैलेंस रखना पड़ेगा इस तरह से। तो अभी तो कंक्लूजन में यही है कि भाई ये गवर्नमेंट लेके आ रही है डिजिटल कंटेंट मैनेजमेंट के बारे में और कंट्रोल करेगी, बट इसमें कुछ इश्यूज भी रहेंगे गवर्नमेंट कंट्रोल की, ब्यूरोक्रेटिक कॉम्प्लेक्सिटी के और आर्बिट्री के, लेकिन इसका एक बैलेंस्ड और केयरफुल अप्रोच हमको लेकर चलना चाहिए, ठीक है। अभी तो ये बिल है, जब एक्ट बनेगा तो कुछ चीजें नई ऐड होंगी, तब इसको हम लाइन बाय लाइन देखेंगे। इंपॉर्टेंट है मेंस के हिसाब से तो हम रखेंगे, ठीक है। ये तो ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है। चलो, अच्छा आर्टिकल था मेरे हिसाब से, ये पढ़ना चाहिए। आज हमारे कुछ इंटरनेशनल बाउंड्री हैं, उनके नाम रटे होने चाहिए। कुछ कुछ ऐसे हैं जो आपको मैं बता दूंगा, ये सुपर इंपॉर्टेंट है, बाकी थोड़ा सुपरफिशियल भी देख सकते हो। ड्यूरेंड लाइन है पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में है। ये पहले इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में होती थी ब्रिटिश टाइम में, तो अफगानिस्तान किसी के अंदर कंट्रोल में नहीं, उनको दूर रखा गया, अफगानिस्तान को दूर ही रखो, लंबे लंबे होते हैं अफगानी, ठीक है। हिंडनबर्ग है पोलैंड जर्मनी, वेरी इंपॉर्टेंट, आपको याद रखना है। McMahon line very important, India और चाइना के बीच में है, 1914 में बनाई गई थी। मैजिनोट लाइन है Germany France, very important. Mannerheim line Russia Finland, not so important. Oder Neisse line Poland Germany, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये रिवर्स हैं Oder and Neisse. Radcliffe line very important, India Pakistan के बीच में है, ये तो ब्लंडर किया था उन्होंने, ठीक है। Safe Siegfried line France Germany, not so important. Blue line ये याद करना लेबनान इजराइल के बीच में। ग्रीन लाइन कह लो या यूएन बफर जोन या अटीला लाइन, ये रिपब्लिक ऑफ साइप्रस और टर्की साइप्रस के बीच में है, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी थोड़ा सा याद रखना। चलो आज के हमारे पांच क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट जुलाई के, कि जो मैकमोहन लाइन है ये किन दो कंट्रीज को अलग करती है, ठीक है। ऊपर जाके नहीं देखना, याद रिकॉल करने की कोशिश करनी है। माधव गाडगिल जो रिपोर्ट आई थी वो किसके बारे में आई थी, आपको याद करना है। माधव गाडगिल की रिपोर्ट जो आई थी 2016 का जो प्रीलिम्स आया था उसमें माधव गाडगिल के बारे में पूछा था कि ये किसके बारे में। ऑप्शन में वेस्टर्न घाट्स था, ईस्टर्न घाट भी था, नॉर्थ ईस्ट था, जम्मू कश्मीर था, ऐसे कुछ ऑप्शन थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि इंडिया का लार्जेस्ट एलएनजी एक्सपोर्टर कौन है जो इंडिया को एक्सपोर्ट करता है। सेकंड तो यूएसए हो गया, फर्स्ट आपको बताना है which countries touch the Lake Victoria. Africa में जो लेक विक्टोरिया है कौन कौन सी कंट्री उसको टच करती है वो आपको बताना है। और यही बताना है कि लेक विक्टोरिया से कौन सी नाइल निकलती है, ब्लू नाइल या व्हाइट नाइल। ट्रिक के साथ मैंने आपको याद कराया था, वो ट्रिक आपको पता हो तो वो भी लिख देना। Who releases the landslide atlas of India, ये किसके द्वारा रिलीज की जाती है ये आपको बताना है। तो ये पांच क्वेश्चन आप डेली करो, महीने में डेढ़ सौ क्वेश्चन हो गए, दस महीनों में यही क्वेश्चन पंद्रह सौ हो जाएंगे, एक साल में मतलब ये समझो कि अठारह सौ क्वेश्चन हो गए हैं। तो अठारह सौ क्वेश्चन कम नहीं होते हैं, धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें एक्यूमुलेट होंगी और चीज़ें नई नई जो हैं वो एक्यूमुलेट होने लगेंगी। तो that was all for today, I hope you like it. Comment करना दस के दस क्वेश्चंस का डेट के साथ कमेंट करना, और जो रेगुलरली बच्चे कमेंट कर रहे हैं उनको हमारी तरफ से गिफ्ट भी भेजा जाएगा। Thank you.